दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे एक play an enemy of the people by Henrik Ibsen. तो हम इसे स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास 11 के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, आपको लिंक मिल जाएगा, वरना आप हमारे चैनल में जाए और प्लेलिस्ट चेक करें। और हाँ दोस्तों, आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोज़ बनाऊँगा तो आपको वो मिल जाएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ प्लॉट समरी यानी कि कहानी को छोटा कर कर बता रहा हूँ। अगर दोस्तों मैं पूरा प्ले को बताऊँ तो बहुत वक्त लग जाएगा, और वीडियो बनाने में और स्क्रिप्ट लिखने में, फिर उसके बाद जो वीडियो बनाना होता है और एडिटिंग, उसमें तो मुझे शायद पाँच से छः या सात घंटे लग जाए। तो अगर आप चाहते हो कि मैं पूरे कहानी के ऊपर वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट करें, मैं टाइम निकाल कर बना दूंगा। तब तक आप इस समरी को पढ़ लीजिए। वैसे भी कोई पूरा प्ले पढ़कर नहीं जाता, जो टॉपर्स होते हैं वो पूरा पढ़ते हैं, तो उन्हें तो मैं कहूँगा कि आप पूरा पढ़ें। और यदि आप एवरेज स्टूडेंट हैं तो आप समरी पढ़कर जाए और बुक को एक बार रिवाइज़ करें और एमसीक्यू अलग से पढ़ ले, वो आपके लिए काफ़ी है। तो चलिए अब प्ले को स्टार्ट करते हैं। तो साउदर्न नॉर्वे की कोस्ट में एक बंदा रहता है जिसका नाम है डॉक्टर स्टॉकमैन। और इस टाउन में यानी कि जहाँ पर ये बंदा रहता है ना, यहाँ पर कुछ बाथ्स है। अब बाथ्स क्या होता है? बाथ्स मतलब दोस्तों जहाँ पर लोग जाकर पैसे देकर नहाते हैं, तो उसे हम कहते हैं baths, B A T H S. तो जब से इस शहर में ये बात बना है तब से इस शहर की जो कमाई है ना वो इंक्रीज़ हो गई है। क्यों? क्योंकि जितने भी टूरिस्ट यानी कि जितने भी बाहर कंट्री से या बाहर शहर से लोग आते थे वो यहाँ पर आकर नहाते थे और इससे यहाँ की अर्निंग बढ़ जाती थी, यानी कि कमाई बहुत होता था। तो दोस्तों अब एक दिन अचानक से क्या होता है, यहाँ का जो पानी है ना वो बैक्टीरिया से भर जाता है। जी हाँ, यहाँ पर बैक्टीरिया फैल गया है पानी में। अब अगर कोई इसमें नहाएगा तो क्या होगा, वो बीमार पड़ जाएगा। तो यहाँ तक की स्टोरी क्लियर है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब प्ले में दो न्यू कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस्ड होता है। एक है हॉफस्टैड जो कि एक पेपर एडिटर है, यानी कि ये न्यूज़पेपर एडिटर है। और एक और कैरेक्टर इंट्रोड्यूस्ड होता है जिसका नाम है अस्लाकसेन। ये कौन है? ये दोस्तों the head of the house holders association, यानी कि ये एक एसोसिएशन का हेड है। ये दोनों बंदे इस डॉक्टर को सपोर्ट करते थे, यानी कि इस डिस्कवरी को, यानी कि इस बात को जो इस डॉक्टर ने बनाया था, इसे ये दोनों सपोर्ट करते थे। अब दोस्तों एक और कैरेक्टर इंट्रोड्यूस्ड होता है जो है मेयर, यानी कि ये इस शहर का मेयर है और सिर्फ इतना ही नहीं, ये इस डॉक्टर का भाई है।
सो ये दोनों तो इस डॉक्टर के सपोर्ट में थे, लेकिन ये जो मेयर है ना, यानी कि इस डॉक्टर का अपना भाई, ये इसके सपोर्ट में नहीं है। अब ये कहता है कि ये जो पानी की समस्या आ गई है, यानी कि पानी में बैक्टीरिया फैल गया है, अगर हम इसे ठीक करेंगे तो इसमें बहुत सारा खर्च हो जाएगा। और ये कहने के बाद ये चुपके से इन दोनों से, यानी कि हॉफस्टैड और एस्लैक्सन से बात करता है। ये दोनों अब तक तो इसे सपोर्ट कर रहे थे, यानी कि ये जो रिपेयर होने वाला था ये बात, इसके ऊपर ये दोनों इसे सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन अब ये दोनों अगेंस्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस मेयर ने इस दोनों को अपने झांसे में फंसा लिया। तो दोस्तों अब कहानी आगे बढ़ता है और डॉक्टर इस शहर में एक मीटिंग रखता है बात के ऊपर, यानी कि ये जो ख़राब हो गया है ना, तो इसे रिपेयर करने के लिए डॉक्टर एक मीटिंग रखता है। लेकिन ये जो अलास्केन और ये जो मेयर है ना, ये दोनों ट्राई करते हैं कि ये डॉक्टर को रोक सके स्पीच देने से, यानी कि डॉक्टर ने जो यहाँ पर मीटिंग रखा है ये इसलिए रखा है ताकि ये यहाँ पर लोगों को कन्विंस कर सके इसके रिपेयरिंग के लिए। तो डॉक्टर स्पीच देने जा रहा है, लेकिन ये दोनों हर वक्त डॉक्टर को ट्राई करते हैं स्पीच देने से रोकने के लिए। लेकिन लास्ट में ये डॉक्टर कैसे कर कर स्पीच दे देता है और इस स्पीच को जो इसने दिया है ना, ये बहुत ही एंग्री स्पीच था। और इस स्पीच को सुनने के बाद यहाँ के जितनी भी ऑडियंस है ये डॉक्टर के ऊपर ऑफेंस हो जाते हैं। जी हाँ, ये डॉक्टर के ऊपर गर्म हो जाते हैं। और इस दिन के बाद अगले दिन, यानी कि अगले दिन के सुबह में सभी लोग डॉक्टर के घर जाते हैं और इसके घर को वैंडलाइज्ड कर देते हैं, यानी कि इसके घर के खिड़की को तोड़ देते हैं पत्थर से। और दोस्तों अब डॉक्टर के पास अपना जॉब भी नहीं रहा और लास्ट में डॉक्टर और इसकी बेटी को यहाँ से भगा दिया जाता है, यानी कि he and his daughter fired. और अब प्ले एंड होता है क्योंकि डॉक्टर अलोन है, यानी कि ये अकेला है। और डॉक्टर का मानना है कि ताकतवर इंसान वो है जो दुनिया में अकेला रह सके, यानी कि वो अपना स्टैंड खुद से ले सके। और दोस्तों यहीं पर ये प्ले एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। और मैं अब भी आपको कह रहा हूँ कि अगर आपको इस प्ले के ऊपर पूरा लंबा वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करें, मैं एक बड़ा सा वीडियो अच्छे से बना दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो के साथ। और हाँ, अगर आप मेरे लिए कुछ करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को तो Subscribe करें, लेकिन मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर दे।